नमस्कार मित्रों, JNU RENESA online classes platform YouTube channel पर आपका स्वागत है। मित्रों, हमारे कुछ साथी लोग ये बात जानना चाहते हैं कि पदों को कैसे पढ़ा जाए। कॉलेज लेक्चरर की परीक्षा में, सहायक प्रोफेसर की इस परीक्षा में जो हमारे निर्धारित पाठ लगे हुए हैं गद्य और पद्य के, जहाँ से विशेष मात्रा में सवाल आने हैं, वो बहुत ही डिसाइडेड यूनिट है। मित्रों, पदों का अध्ययन हम कैसे करें, इस संदर्भ में हम आज आपसे कुछ बातचीत करने के लिए आए हैं। मित्रों, मान के चलिए कि हमको भ्रमर गीत पढ़ना है। भ्रमर गीत के पद लगे हुए हैं। वैसे तो सूरदास ने अपने सूरसागर के दसम स्कंद में लगभग सात सौ बावन पदों के आसपास भ्रमर गीत से संबंधित पद लिखे हैं और रामचंद्र शुक्ल ने भ्रमर गीत सार का जो संपादन किया है उसमें 400 पदों को स्थान दिया है। मित्रों, पद संख्या 21 से लेकर के पद संख्या 50 तक यह आपके सिलेबस में लगा हुआ है। ये तो सिर्फ हम एक नमूने की बात कर रहे हैं क्योंकि बहुत सारे पद बहुत सारे रचनाकारों के लगे हुए हैं, आधुनिक काल तक लगे हुए हैं। निराला की राम की शक्ति पूजा, प्रसाद की कामायनी, वो सब पद लगे हुए हैं, रचनाएं लगी हुई हैं। सबसे पहले तो सहृदय विद्यार्थी होने के नाते आपको ये पता होना चाहिए कि भ्रमरगीत से जुड़े हुए तमाम पहलू और तमाम विचारकों के जो विभिन्न मत हैं वो क्या-क्या हैं, क्योंकि आवश्यक नहीं है कि पद से ही सवाल पूछ करके पेपर सेटर रह जाएगा। आपसे ये सवाल बराबर परीक्षा में पूछा जाएगा कि सूरदास के भ्रमर गीत की कौन सी एक विशेषता नहीं है। और क्षमा करना, आप यदि केवल ये सोच करके निश्चिंत है कि नहीं हमको पता है निर्गुण ब्रह्म पर सगुण ब्रह्म की जीत है, तो वो तो उसका एक अंश है। माना कि वो उसका मूलभूत उद्देश्य है, पर वह तो उसका एक अंश है। तो मित्रों, सबसे पहले तो आप भ्रमर गीत की जितनी भी विशेषताएं बनती हैं, किस प्रकार उसमें वाग वैदग्धता है, किस प्रकार अन्योक्ति अलंकार का शानदार चित्रण हुआ है, किस प्रकार रामचंद्र शुक्ल ने भ्रमर गीत को सर्वश्रेष्ठ उपालंब काव्य, सर्वश्रेष्ठ ध्वनि काव्य की संज्ञा दी है, विरह का कितना मार्मिक चित्रण भ्रमर गीत में मिलता है कि वियोग श्रृंगार की दस दशाओं और चारों स्थितियों का पूर्ण परिपाक आप यहाँ देख सकते हैं। कदाचित वियोग श्रृंगार की महान रचनाओं में या तो हमको पद्मावत का नागमती वियोग खंड याद आता है या सूरसागर का भ्रमर गीत अंश याद आता है। मित्रों, मैं सूरदास का आपको एक पद पढ़ा करके ये समझाऊंगा कि किस प्रकार भावपरक और शिल्पपरक सवाल आपसे पूछे जाएंगे, क्योंकि पद की व्याख्या तो महत्वपूर्ण है ही, पर उससे ज़्यादा महत्वपूर्ण तो अंततः हमको सवाल बनाने हैं। प्रश्न की अप्रोच क्या होगी, किस प्रकार काव्यशास्त्रीय क्वेश्चन आपकी परीक्षा में पूछे जा सकते हैं पदों से, उसकी आज हम बातचीत करेंगे। लेकिन मुझे वो बीए वाले दिन याद आ गए जब मैं विद्यार्थी था, बीए थर्ड ईयर का विशेषकर सूरदास उस समय पढ़ते थे, एमए प्रवेश में जायसी और वो सब लगे हुए थे, तो छात्र जीवन आज मुखरित हो उठा है। आज मैं आपके सामने एक अध्यापक के रूप में नहीं हूँ मित्रों, मैं एक विद्यार्थी के रूप में आज आपके सामने प्रस्तुत हूँ, एक सहृदय विद्यार्थी। जब हम पदों को पढ़ते थे, सूरसागर के पदों को, खेत में जाया करते थे। आप लोगों की तरह मैंने कभी जीवन में कोचिंग वगैरह नहीं ली, बस जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय में पढ़ने का सौभाग्य प्राप्त हो गया। पर उससे पहले भी खेतों में जाया करते थे, नीम के पेड़ के नीचे एक खाट डाल ली और वहीं पर अपने पानी वानी का एक घड़ा ले गए सर पे रख करके, और मम्मी को हम अम्मा बोलते हैं, तो अम्मा रोटी लेकर के आती थी, वहीं खेतों में वहीं सूरदास के पद पढ़ रहे हैं, रो रहे हैं, गीत गा रहे हैं, साइड में गाय भैंस भी चल रही है, वो अपना काम हो रहा है। तो मित्रों, सूरदास का भ्रमर गीत, सूरदास का भ्रमर गीत बिल्कुल सही बात है कि निर्गुण ब्रह्म पर सगुण ब्रह्म की जीत स्थापित करना, तो वो तो सूरदास ने सोच लिया था ये मुझे करना है। सूरसागर में उन्होंने लिखा कि रूप रेख गुण जात जुगती बिनु निरालंब मन चक्रत धावे, सब विधि अगम विचारी ताते सूर सगुण लीला पद गावे। भक्ति काल में कहीं न कहीं एक ऐसी विचारधारात्मक द्वंद्व देखने को मिलता है कि सगुण और निर्गुण को लेकर के दो खेमे बटे हुए थे। और आपको पता है कि सगुण के बहुत बड़े तुलसीदास सूरदास के समकालीन है, और सूरदास निर्गुण भक्ति प्रक्रिया को भी देख रहे थे। कबीरदास और, और भी बहुत सारे संत निर्गुण भक्ति में लिख रहे थे, आप जानते हैं। लेकिन निर्गुण के बारे में सूरदास का साफ मानना है कि अरे भाई, मुझे तो कुछ दिखलाई नहीं देता है, जब मुझको ना उसका रूप ना आकार आप कहोगे आपको कैसे दिखलाई देगा, आप तो वैसे ही अंधे हैं। नहीं, सूरदास के अंतर्मन की आंखों ने तो वो चीज देख ली है जो कोई आंखों वाला भी नहीं देख पाएगा। जिसके रूप नहीं, जिसकी आकृति नहीं, जिसका आकार नहीं, जिसके माता पिता का पता नहीं, जो किस गुण का अभिलाषी है, कुछ पता ही नहीं है भाई लोगों, तो मैं अपने मन को किस पर अवलंबित करके किसकी पूजा कर लूं? तो रूप रेख गुण जात जुगती बिन निरालंब मन चक्रत धावे, चलायमान रहेगा मेरा मन। इसलिए सब विधि अगम विचारई ताते सूर सगुण लीला पद गावे। मैंने तो सभी विधि से अगम अगोचर सब पर विचार कर लिया है, और मैं तो केवल ईश्वर के अपने प्रभु श्री कृष्ण के सगुण रूप के पदों का लीला गायन ही करूंगा। ये कहना था स्पष्टवादी सूरदास का।
और जब वो भ्रमर गीत लिखने बैठे, किस प्रकार मथुरा नगरी में श्री कृष्ण जी भगवान द्वारिकाधीश आ तो गए, लेकिन बेचैनी, शहरी संस्कृति, ग्रामीण संस्कृति को याद करके रो रही है। मित्रों, शहरों में रहने वाले मेरे बड़े बड़े बुद्धिजीवियों, गांवों को याद तो करो। प्राकृतिक जो नैसर्गिक सुषमा है वो तो गांवों में है। हंस सुतासी कंचन नगरी, पर वहां रहकर भी कृष्ण को चैन नहीं है। उसको बाल ग्वाल ब्रज गोपियां सब याद आ रही हैं और याद कर करके वो इतने परेशान हैं, वो बहुत भावुक हो रहे हैं। और उसी समय उनके एक सखा जो उनके हमरूप हैं, शकल भी एक दूसरे से मिलती जुलती है, दोनों सांवले हैं, उद्धव जी आ गए। तबई उपंग सुत आई गई, सखा सखा कछु अंतर नाही, भरी भरी अंक लहे। दोनों में कोई अंतर नहीं है, गले लग लग करके दोनों मिल रहे हैं। अति सुंदर तन श्याम सरी को देखत हरि पछताने, ऐसे को वैसी बुद्धि होती ब्रज पठवे तब आने। कि भाई ये उद्धव बहुत बढ़िया आदमी है, बिल्कुल मेरा जैसा है, मेरा ही प्रतिरूप है, लेकिन इसके अंदर तो योग और ज्ञान भरा हुआ है। मैं अपने प्रेम की चर्चा करूंगा तो ये मेरा परिहास करेगा, मेरा मजाक ही उड़ाएगा। कितना अच्छा होता यदि उद्धव के हृदय में प्रेम तत्व होता तो मैं अपने मन की कुछ फीलिंग तो कह लेता, कुछ तो शेयर कर लेता, लेकिन मैं कैसे करूं शेयर, क्योंकि अति सुंदर तन श्याम सरी को है तो मेरा जैसा ही सुंदर, लेकिन उसको देखत हरि पछताने। कृष्ण जी पछता रहे हैं कि क्या फायदा है उस दोस्त का, क्या फायदा जब दोस्त की बात को वो ना सुन करके मजाक ही उड़ाए। तो कृष्ण जी ने ठान लिया कि ऐसे को वैसी बुद्धि होगी, इसको वो बुद्धि जब आएगी, सगुण ईश्वर कृष्ण प्रेम वाली बुद्धि, जब ये ब्रज में चला जाएगा तो इसके निर्गुण की जगह सगुण बैठ जाएगा दिमाग में। तो भाई कृष्ण जी कहते हैं उद्धव जी से, बात तो चलाई भाई, राह थोड़ी जाएगा, दिल में बेचैनी इतनी है तो बात तो कही जाएगी। तो कृष्ण जी कहते हैं, सखा सुनो मेरी एक ही बात, वह लतागन संग गोपिन सुधि करत पछतात। हे सखा, मुझे लता गोपियां सब याद आ रही हैं, मैं बड़ा पछता रहा हूं कि मैं यहां मथुरा नगरी में क्यों आ गया। ये है मित्रों शहरी संस्कृति पर ग्रामीण संस्कृति की विजय। बहुत सारी विजय भ्रमर गीत में मिलेंगी आपको। भ्रमर गीत में निर्गुण ब्रह्म पर सगुण ब्रह्म की जीत है, ज्ञान पर भक्ति की जीत है, योग पर प्रेम की जीत है, चतुराई पर सरलता की जीत है, शहरी संस्कृति पर ग्रामीण संस्कृति की जीत है। ये बहुत सारी जीत दर्ज होती है भ्रमर गीत में।
पर जब कृष्ण जी ने अपनी व्याकुलता को ज़ाहिर किया मित्रों तो उद्धव आ गया अपनी वास्तविकता पर। भाई ज्ञानी आदमी है तो ज्ञान की बात करेगा, उसके पास तो प्रेम है ही नहीं है। अब वो कृष्ण जी को ही समझाने लग गया कि सदा हित ये रहत नाही सकल मिथ्या जात, सूर प्रभु ये मोस सुनो एक ही सो नाथ। अरे भाई सदा हित ये शरीर कहाँ रहना है? हे प्रभु, मैं तो एक ही बात कहता हूँ कि मेरा तो एक ही ये निर्गुण, उसी से मेरा नाता है। ये तो सब मिथ्या बातें हैं। क्या बात कर रहे हो यार प्रेम विह्वलता की, कहाँ सब मिथ्या है। ब्रह्म सत्यम है, जगत मिथ्यम है। तो मित्रों, ये बात जब कृष्ण जी ने सोच लिया कि भाई इसको तो अब सगुण प्रेम की जो जानकारी है पाठशाला कोचिंग में इसको भेजना ही पड़ेगा, <laughs> तो पाठशाला जाओ और पाठशाला ब्रजमंडल है। तो कृष्ण जो है उद्धव को गोपियों के लिए भेजता है कि सही जगह इसको भेज देते हैं। तो कृष्ण जी क्या कहते हैं? उद्धव यह मन निश्चय जानो, मैंने मन में निश्चय जान लिया है, मन क्रम वच में तुम्हें पठावत ब्रज को तुरत पलानो, पूर्ण ब्रह्म सकल अविनाशी ताके तुम हो ज्ञाता, रूप रेख ने गुण जात जुगती नहीं जिसके पितु माता। तुम उस अगोचर ब्रह्म के ज्ञाता हो भाई, जाओ यह मत दे गोपिन कह आवई, विरह नदी में भासती, सूर प्रभु जाए तुरंत कहो तुम ब्रह्म भी नहीं आसती। अरे वो विरह रूपी नदी में डूब रही हैं गोपियाँ, जाओ और उनको यह संदेश दो कि हे गोपियों, तुम्हारी मुक्ति ब्रह्म के बिना संभव नहीं है, तो तुम छोड़ो इन सबको और ब्रह्म और ज्ञान और योग की सीख दे करके गोपियों की मुक्ति कर दो मेरे भाई। जा रहे उपंगसुत उद्धव, <laughs> तो उद्धव को उपंगसुत कहा गया है। और भाई ब्रजमंडल में जब उद्धव जाता है तो क्या उसकी अर्चना पूजा होती है। पहले तो गोपियाँ बड़ी भ्रमित होती है कि उनको लगता है कृष्ण आ गए, लेकिन जब कृष्ण की जगह उन्होंने उद्धव को देखा तो उनका दिल पर कितना प्रहार पड़ा होगा वो महसूस करने वाली बात है मित्रों। और फिर पाँव उसके एक तस्तरी में धोए जाते हैं, जल जारी आगे दरी और बूझती हरि कुशलात। सबके कुशल क्षेम पूछी, अक्रूर कैसे हैं, देवकी वसुदेव कैसे हैं, कुब्जा कैसी है, कृष्ण जी कैसे हैं, सबको पूछा। और उसके बाद में कुशल क्षेम जब बात हो गई, औपचारिक बातें, तो अब बैठ गए हैं उद्धव साहब के आ जाओ सब गोपियां बैठ जाओ। और भाई अब गोपियां बड़े मगन से कि कृष्ण जी का संदेश आया है, उससे बड़ी क्या बात है। गोपियों को कृष्ण प्रेम जैसा सुख तो नहीं मिलेगा, लेकिन चूँकि कृष्ण जी का पैगाम आया है तो ये भी कोई कम गोपियों के लिए सुखदाई तो नहीं है। पूरे ब्रजमंडल की गोपियां आकर के एकत्रित हो जाती हैं, उद्धव जो है मंच पर बैठ जाते हैं।
और उद्धव जी शुरू हो जाते हैं कि सुन गोपी हरि को संदेश। गोपियों सुनो, ये हरि का संदेश है आपके लिए कि कर समाधि अंतर्गत चितवो, प्रभु को यह उपदेश। प्रभु ने उपदेश दिया है कि अपने हृदय में ईश्वर है, उसको खोजो आप, समाधि लगा लो आप, प्रभु का स्मरण करो अपने हृदय में। वे अविगत अविनाशी पूर्ण घट घट रहे समाय, तह निश्चय का ध्यावो ऐसे सुजित कमर मन लाए। उन पे मन लाओ आप, आपके हृदय में है वो, आपके हृदय में ही आपका निर्गुण ब्रह्म बैठा हुआ है, उसी में अपने हृदयस्थ करके पहचानो उसको। योग और ज्ञान आपको मिलते ही आपका, आपका तो ये प्रकार है, <laughs> आपका तो आपको जन्नत मिल जाएगी, आपको स्वर्ग मिल जाएगा। तो गोपियां बड़ी विचलित हो रही हैं, समझ ही नहीं पा रही, एक दूसरे की तरफ देख रही है, ये कह क्या रहे हैं। फिर उसके पश्चात उद्धव कहता है कि जो व्रत सीखो गोपियों, जो व्रत मुनिवर ध्यावई तौ न पावई पार, सो व्रत सीखो गोपियों छाड़ विषय विस्तार। अरे गोपियों, जो मुनिवर लगातार जिनका ध्यान करते हैं फिर भी वो उनके रहस्य को नहीं जान पाते हैं, उनका व्रत सीखो गोपियों, ये कहाँ कामकुंठाओं में फंसी हुई हो, है छाड़ विषय विस्तार, छोड़िए ये प्रेम प्रेम मोह, ये सब कुछ नहीं है। और सब गोपियां ईमानदारी से उद्धव को सुन लेती हैं और उनको वैसा ही लगता है। फिर जैसे गुरुजी की बात मान करके आप भी अध्ययनरत हो जाते हो, तो भाई चलो आओ आओ सहेलियों बैठ जाते हैं, ये सही कह रहा है, हो सकता है हमको कृष्ण जी ऐसे मिल जाए, उनका दिमाग तो पूरा कृष्ण पे अटका हुआ है। अब वो कमलासन पर बैठ जाती है, नेत्र बंद कर लेती है, लेकिन कृष्ण तो कहीं दिखलाई नहीं दे रहे हैं। तो फिर विरह सागर में लीन हो जाती है। और फिर गोपियां कहती हैं कि सटपद कही, सटपद उद्धव के लिए आ रहा है भंवरा, सटपद कही सोई कर देखी हाथ कछु न आई, सुंदर श्याम कमलदल लोचन न को न देत दिखाई। फिर भई मगन विरह सागर में का हुई सुधी न रही, अपूर्ण प्रेम देख अविनाशी मधुकर मौन गई। और ये संपूर्ण प्रेम को देख करके वो मधुकर जो वो भंवरा के रूप में यहाँ उद्धव के लिए आया है, वो मौन हो गया। अरे कि मैं ये सब चीजें क्या देख रहा हूं, इतने बड़े स्तर पर गोपियों की प्रेम विह्वलता जो दिखलाई दे रही है, उद्धव उससे बेचैन होने लग गया। और उसके पश्चात जब गोपियां पूछती हैं, वो तो भला हो इन गोपियों का जिनके बारे में हम ये कह देते हैं कि सूर की गोपियां भावुक और सहृदय संवेदनशील ज्यादा है और तार्किक कम है, जबकि नंददास की तार्किक दार्शनिक ज्यादा है और भावुक संवेदनशील कम है। लेकिन देखिए आप, सूरदास की संवेदनशील गोपियां ही क्या पूछ लेती है उद्धव से कि जो पे उधो हृदय मांझ हरि। अरे उद्धव, तुम कह रहे हो कि वो कृष्ण हमारे हृदय में बैठा हुआ है, तो जो पे उधो हृदय मांझ हरि तो पे इति अवज्ञा कैसे सहे परी।
तभी दवाद्रुम दहन पाए, अब क्यों देह जरी? सुंदर श्याम कमल दल लोचन, ये हमको दिखाई नहीं दे रहे हैं, ये क्यों न उर से निकल के हमको शीतल करही। तो वो कह रहे हैं कि सुंदर श्याम निक से उरते क्यों न शीतल करही। अरे उद्धव, तुम कह रही हो कि कृष्ण हमारे हृदय में है, तो हृदय में है तो उस समय जब वन जंगल जलता था, कंस अपने राक्षसों को भेजता था, तो उनसे हमारी रक्षा कृष्ण ही तो किया करते थे। अब कृष्ण हमारे हृदय के अंदर ही है, तो अब जबकि हम विरह की अग्नि से जल रही हैं, तो वो हमारे हृदय से निकल करके हमको शीतल क्यों नहीं कर रहे हैं? अब बताइए आप, अब क्या जवाब देंगे उद्धव? मधुकर मन ये बिगड़ी परे, साफ कहती है गोपिया, उद्धव मत परेशान हो। जब मन ही हमारा बिगड़ गया, जब मन ही हमारे हाथ नहीं है कि मधुकर ये मन बिगड़े परे, समझत नहीं ज्ञान गीता को हरि मुस्कान। अरे तुम्हारे ये ज्ञान गीता का उपदेश, योग का उपदेश मत दीजिए, हम नहीं समझती हैं। हम तो कृष्ण की एक मुस्कान पर बिक गए हैं, हमारे मन बिगड़ गए हैं, सुधर नहीं पाएंगे। और चलो तुम कहते हैं तुम्हारे ज्ञान को लो, हम ले लेंगे, हम तुम्हारे ज्ञान को भी ले लेंगे, हम तुम्हारे योग को भी ले लेंगे, निर्गुण ब्रह्म को भी ले लेंगे, लेकिन उद्धव तुम एक बात तो बताओ, एक मनुष्य के शरीर में मन भी तो एक ही है। एक हुतो सो गयो श्याम संग को आराधे तो वहीस। अरे उद्धव मन नहीं भयो दस बीस, मन कोई दस बीस थोड़ी होता है। और एक मन था वो कृष्ण जी के साथ ही चला गया। अब जब मन ही हमारे अंदर नहीं रहा तो तुम्हारे ज्ञान योग, अब इसका हम कैसे सम्मान करें, आप बताइए। फिर चुपचाप से एक बात कह देती हैं गोपिया उद्धव को, सुनी है कथा कौन निर्गुण की रचि पचि बात बनावत, सगुण सुमेरु प्रकट देखिए तुम तृण की ओट दुरावत। अरे कितने बड़े मूर्ख हो तुम उद्धव कि इतना बड़ा सुमेरु पर्वत की तरह कृष्ण का सगुण रूप पूरे प्रत्यक्ष संसार को दिख रहा है, और आप उस इतने बड़े सुमेरु को तिनके की ओट में <laughs> तो अपनी निर्गुण विचारधारा में आप सगुण विचारधारा के सुमेरु को दबा सकते हो क्या? तो ऐसा आप असंभव काम करने ऐसी जगह आ गए हो मित्रों, तो ये कितने भावुक विफलता आप यहां देख पाते हैं। और फिर गोपियों ने लपेट लिया। जब गोपियों ने कहा उद्धव से कि चलो उद्धव एक बात करते हैं, तुम्हारा निर्गुण जो तुम देना चाहते हो हम ले लेंगे, लेकिन उसके बारे में ये तो बता दो, निर्गुण कौन देश को बासी, मधुकर समझाए हँसी, हम हँसी नहीं कर रही हैं, बता दो कि तुम्हारा निर्गुण कौन देश को बासी, कोई माता पिता, कौन उसकी दासी, तो वो बताओ तो सही आप। आपने उसकी कोई पहचान तो कराई नहीं, तुम्हारा निर्गुण किस देश में बसता है, अब इसका जवाब क्या देगा उद्धव, आप समझ सकते हो। और फिर गोपियां कह देती है कि रहु रे मधुकर मधु मतवारे, कहा करो निर्गुण लेके जीवहु कान है हमारे। अरे तुम्हारा क्या करना है निर्गुण लेकर के मतवारे मधुकर, तुम जाओ यहां से, हमारा निर्गुण नहीं चाहिए हमें तुम्हारा निर्गुण, हमारे पास तो जीवहु कान है हमारे, हमारे पास काना है, वो जीते रहे। अरे काहे को रोकत मार्ग सूदो, <laughs> सुनो मधुप निर्गुण कंटक ते राजपथ क्यों रोदो। कांटे वाले रास्तों में निर्गुण पंथ में क्यों ले जा रहे हो भाई, हमको तो राजपथ मिला हुआ है, श्री कृष्ण के सगुण प्रेम का वो राजपथ है। तो उधो भाई तुम जाओ, क्योंकि हमारे पास इतने मन भी तो नहीं है ना, दस बीस मन भी नहीं है, एक मन था जो गया। तो मित्रों इन सब बातों को सुनकर के, और जब गोपियां अपने प्रेम की एक निष्ठ व्यंजना करती है कि गोकुल सब गोपाल उपासी, अब बताइए गोकुल में तो सब गोपाल की उपासी है, तू आ गया, आया घोष बड़ो व्यापारी है, लाद खेप गुण ज्ञान जोग की ब्रज में आन उतारी। लेकिन तुम्हारा जो ये ज्ञान, ज्ञान और योग और निर्गुण ब्रह्म का जो ये जो गठरी लाए हो ना ज्ञान की बांध करके, तिहारो यहां पर ये व्यापार नहीं चलेगा। जोग ठगोरी ब्रज न बिके है, यह व्यापार तिहार ऊधो ऐसे ही फिर जय है, जैसे लेकर के आया है वैसा ही चला जाएगा। तो यहाँ तुम्हारा जो तुम ठगी करने जो आए हो वो यहाँ नहीं चलेगा। और तुम जो बार बार निर्गुण और ज्ञान और योग की बात कर रहे हो, बार बार ये वचन निबारो, भक्ति विरोधी ज्ञान तुम्हारो, तुम्हारा ज्ञान भक्ति का विरोधी है। और हम तो श्री कृष्ण की भक्ति भावना में और प्रेम में आकंठ डूब गए हैं। और मित्रों फिर गोपियों ने ऐसी बात कह दी उद्धव को, जो वही स्थापित करना सूरदास का भ्रमर गीत में मुख्य लक्ष्य रहा है कि प्रेम प्रेम ते होए, प्रेम ते पार है जइयो, प्रेम बंधियो संसार, प्रेम परमार्थ लहियो, सोचे निहुचे प्रेम को जीवन मुक्ति रसाल, एक निहुचे प्रेम को जब मिलई गोपाल। अरे गोपाल में तो या गोकुल में आए हो, और तो गोकुल सब गोपाल उपासी, तुम किसकी उपासना की बात कर रहे हो? तो गोपियां अपनी प्रेम की एक निष्ठा को व्यंजित करती हुई पूरे अस्तित्व बोध को हिला देती है। उद्धव से कहती है कि हमारो हरि हारिल की लकड़ी। सोचिए आप, हरिल एक वो पक्षी है जो एक बार अपनी लकड़ी को पंजों में पकड़ता है तो मरते दम तक वो लकड़ी उसके पंजों से छूटती नहीं है, वो लकड़ी पर ही बैठता है हमेशा। तो यह जो हारिल की लकड़ी है वो श्री कृष्ण का प्रेम है, और जो हारिल है वो गोपियां हैं, और उन्होंने इस प्रकार से पकड़ लिया है कि मन क्रम बच नंद नंदन सो उर दृढ़ करी पकड़ी, और जागत सोवत सपने सोतुक कान कान जकरी।
हम तो कान कान जकरी, जैसे इस बार अब आप तैयारी करते हुए कॉलेज सहायक प्रोफेसर की कान कान जकरी तो आरपीएससी आरपीएससी जकरी, जकड़ जाओ उसमें। और वो साफ कहती है, कह सुनो उद्धव कि सुनई जोग लगत ऐसो ज्यो करोई ककरी, सोई ब्याधि हमें ले आए कभी देखी सुने न करी। यह तो सुर तिन्हें दे दीजिए जिनके मन चकरी। अरे जिनके मन चलायमान है उनको दो, यहाँ मन चलायमान नहीं है, यहाँ तो स्थिरता है। श्री कृष्ण के प्रेम के अलावा यहाँ कोई स्थान नहीं है। पूर्णता इन नैनन पूरी, तो यहाँ तो कोई जगह ही नहीं है भाई। जैसे रहीम ने कही एक जगह कि प्रीतम छवि नैनन बसी पर छवि कहाँ समाए, भरी सराय रहीम लखी पथिक आप फिर जाए। <laughs> तो उद्धव पथिक है, आप तो फिरोगे ही। और जब इस पहलू को देखा और इस प्रेम की प्रक्रिया में जब उन्होंने डुबकी लगाई तो स्वयं उद्धव को यह आभास हुआ कि सुन गोपीन को प्रेम नेम उद्धव क्यों भूलो, नेम उस नाम निर्गुण नेम को भूल गया। और गावत गुण गोपाल फिरत कुंजन में फूलियो, और कुंज कुंज में वो भी काना काना गोपाल गोपाल बोलने लग गया, भूल गया मथुराधीश द्वारिकाधीश शब्दावली को ही भूल गया। कान कान के छन गोपिन के दर्द, छन गोपिन के पग धरे धन्य तिहारो प्रेम, और धाएं धाएं ध्रुव बेटियो हो उदो छाको प्रेम। उस एक एक पेड़ के गले लग रहा है जहां जहां कृष्ण ने अपनी लीलाएं की और गोपियों के प्रेम को धन कह रहा है। और उद्धव कहता है कि उद्धव कहो धन ब्रजवाल, जिनके सर्वस मदन गोपाल, वह मत त्यागो यह मत आई, तुम्हारे दरस भक्ति में पाई। हे गोपियों, मेरी वह मति चली गई निर्गुण की, योग की, ज्ञान की, और तुम्हारे कारण मैंने अब ये बुद्धि पाई है, प्रेम भाव पाया है, सगुण ब्रह्म पाया है। तुम मम गुरु मैं दास तुम्हारो, तुम तो मेरी गुरु बने हो, मैं तुम्हारे दास हूं। और भक्ति सुनाए जगत निस्तारो। और सूरदास जी ने लिखा है मित्रों, भ्रमर गीत जे सुने सुनावे, प्रेमा भक्ति सो प्राणी पावे। इसी प्रेमा भक्ति को स्थापित करना भ्रमर गीत का मूल उद्देश्य रहा है। मथुरा से जब लौटते हैं उद्धव तो कृष्ण से कहते हैं कि श्रीमुख से ज्ञान पंथ का संदेश दिया, किंचित उन्हें अच्छा नहीं लगा और मैं स्वयं उनके प्रेम रस में डूब गया। माधव जू मैं अति सच पायो, मैं बहुत सुख पाया है। और कटुक कथा लागी मुही अपनी वारस सिंधु समायो, मैं उस सगुण कृष्ण प्रेम के सागर में समा गया। और उद्धव भी उनसे विनती करते हैं कि मेरी आपसे विनती है कि आप वहाँ जाइए, यहाँ क्या कर रहे हैं आप। तो मित्रों, इस प्रकार भ्रमर गीत, मैं कहूँगा कि मानव जो चित्रफलक है, मनुष्य का जो हृदय है, उस हृदय चित्रफलक की इतनी व्यापक संभावना यहाँ आप देख सकते हैं। प्रकृति का इतना सुंदर उद्दीपनकारी चित्रण यहाँ मिलता है। मधुबन तुम कत रहे धरे, विरह वियोग श्याम सुंदर के ठाढ़े क्यों न जरे, कि वो लता पहले जो शीतल लगती थी अब विषम ज्वाल की पुंज के समान है। तो इतना सुंदर चित्रण प्रकृति के साथ मानव हृदय को जोड़ करके दिखाना और इन तमाम विचारधाराओं की कितनी सहज अभिव्यक्ति सूरदास ने कर दी। अन्योक्ति अलंकार और व्यंजना सब शक्ति का इतना सुंदर उदाहरण आपको और कहाँ मिलेगा मित्रों। इन सब बिंदुओं को लक्षित करके ये कहना पड़ा रामचंद्र शुक्ल को कि सूरदास में जितनी सहृदयता है, जितनी भावुकता है, उतनी ही वाग्विदग्धता भी है। और भ्रमर गीत हिंदी साहित्य का सर्वश्रेष्ठ ध्वनि काव्य और सर्वश्रेष्ठ उपालंब काव्य है। इन पहलुओं को भी जानना बहुत जरूरी है। पदों को पढ़ने से पहले उसके मर्म को समझो, उस रचना का मर्म क्या है, उसकी विशेषता क्या है, क्योंकि उसके वैशिष्ट्य पहलू से सवाल बनाए जाएंगे ये निश्चित है। और रहा सवाल पद को पढ़ करके उसका अर्थ समझने का, तो मित्रों देखिए बोर्ड पर मैं आपको एक पद दिखाता हूं। इस प्रकार से हम इन पदों का अध्ययन करेंगे। मसलन सूरदास की हम बात कर रहे हैं तो सूरदास का ही आप रेफरेंस लीजिए, ये पद आपको स्पष्ट तौर से दिख रहा होगा। आयो घोष बड़ो व्यापारी, घोष घोष नगरी है, और ये नगरी, ये नगरी कौन सी नगरी है? ये ब्रज नगरी है। तो ये पूछ लेंगे आपसे कि घोष ब्रज किस किस बस्ती के लिए आया है? घोष ब्रज नगरी के लिए आयो। अब आयो किसके लिए आ रहा है? आयो को रेखांकित करके पूछ देंगे तो बहुत आसान सवाल है, तो आप दिक्कत नहीं आएगी। उद्धव आयो बड़ो व्यापारी। अरे भाई व्यापारी केवल कह देता तो काम चल जाता, लेकिन बड़ो व्यापारी व्यंग, इसको कहते हैं एक सार्थक व्यंग। पहली पंक्ति व्यंजना सब शक्ति की इतनी सार्थक अभिव्यक्ति है। और मैं कह रहा हूं कि उस जमाने की बात छोड़िए, आज आज भी ये मल्टीनेशनल कंपनियां जो भारत में आ रही हैं, ये जो अंतर्राष्ट्रीय कंपनियां या व्यापार कर रही हैं, ये सब क्या कर रही हैं? ये सब फाटक दे के हाटक मांग रही है। <laughs> तो वही बात यहां भी लागू हो रही है। तो गोपियां कहती हैं कि एक बड़ा व्यापारी आया है इस बार ब्रज की नगरी का बड़ा व्यापार करने के लिए। क्या कर लादी खेप गुण ज्ञान जोग की ब्रज में आए उतारी। लादी खेप, खेप गठरी लाद ली है, कोई बड़ी वाली गठरी लाद ली है, और वो गठरी किस चीज की है? निर्गुण की, ज्ञान की और योग की। तो निर्गुण ब्रह्म ज्ञान और योग की गठरी को लाद करके ब्रज में आकर के उतार दिए, भाई अब व्यापार करेगा। अब यहां पर एक सवाल परीक्षा में यह बनता है कि एक पंक्ति आपको दे दी जाए कि लादी खेप गुण ज्ञान जोग की, और यहीं इसी में आपसे पूछे कि भाई आप ये बताओ कि इसमें अलंकार कौन सा है।
तो अलंकार में अधिकांश विद्यार्थी क्या करेंगे, अनुप्रास खोजने की कोशिश करेंगे, क्योंकि जब बेचारा सबसे सस्ता सा अलंकार है अनुप्रास, उसे खोजो, पर वो परीक्षा के विकल्प में भी कभी नहीं आता है, ध्यान रखे। तो वो सोचेगा यार कि लादी खेप गुण तो कहीं नहीं बन रहा यार अनुप्रास अलंकार तो। अब कितना आसान है, यदि आप इसका भावार्थ करेंगे कि ज्ञान योग रूपी गठरी को लाया है, तो रूपक अलंकार का भाव एकदम साफ तरीके से दिख रहा है। उपमेय उपमान की यहाँ संभावना पूरी पूरी दिख रही है, रूपक हो रहा है, आरोप हो रहा है, तो इसमें रूपक अलंकार हो जाएगा यहां तक, क्योंकि ये क्वेश्चन इसी प्रकार से आपसे पूछे जाएंगे। तो लादी खेप गुण ज्ञान जोग की कहां उतार दी, ब्रज में लाके उतार दी। तो भाई अब ये बड़े व्यापारी का व्यापार होगा या नहीं होगा? तो अब देखिए, फाटक देकर हाटक मांगत भोरे निपट सुधारी। अरे ये तो फाटक दे रहा है, फाटक होता है फटकन, जो भूसी बोलते हैं जिसको, तो वो फटकन जो निरर्थक वस्तु है। अब ये शब्द का अर्थ तो है फटकन, लेकिन इसका भावार्थ क्या है? भावार्थ है निर्गुण ज्ञान योग ब्रह्म। तो वो उसके लिए व्यंजना आया है यहाँ फाटक, इसलिए यहां पर कौन सा अलंकार हो गया? अन्योक्ति अलंकार। व्यंजना सब शक्ति स्पष्ट तौर से आपको दिख रही है, और उसके बदले हाटक मांग रहा है। हाटक का शब्दार्थ तो होता है मित्रों स्वर्ण, लेकिन यहां हाटक जो व्यंजित भावार्थ जो निकल रहा है वो है श्री कृष्ण का प्रेम। तो अब यहां शब्द आपसे पूछेंगे कि फाटक क्या है, हाटक क्या है, और शब्दार्थ अलग चीज है, भावार्थ अलग चीज है। परीक्षा में आपसे भावार्थ पूछेंगे, व्यंग्यार्थ पूछेंगे, भावार्थ या व्यंग्यार्थ से है, ध्यान रहे। तो फाटक देकर हाटक मांगत भोरे निपट सुधारी, हमको बहुत भोला मान लिया है, निपट एकदम सुधारी मान लिया है, हमको तो एकदम भोला भाला मान लिया कि बहुत निरर्थक वस्तु फटकन दे करके, निर्गुण का ज्ञान दे करके, योग की बात करके हमसे अमूल्य तत्व मांग रहा है सोना, कि स्वर्ण दे दो। तो कैसा कैसा लगेगा व्यापार कि लो भाई गठरी लेकर आया एक, ले लो फटकन ले लो, सोना दे दो। <laughs> तो ये तो उसी प्रकार का भाव है। तो फाटक दे के हाटक मांगत भोरे निपट सुधारी, धोरी थे खोटो खायो है। कितना शानदार मुहावरा का प्रयोग है, मूल से ही खोटा है तो, तो धुरी थे प्रारंभ ही थे तूने खोटो खाया है, बेईमानी का खोटो माने बेईमानी का खाया है तूने। लयो फिरत सिर भारी, और सिर पर इस भारी गठरी को लेकर फिर रहा है। क्यों ये गठरी भारी क्यों है? क्योंकि उस गठरी से माल बिक ही नहीं रहा है। जब उस गठरी से माल बिकेगा ही नहीं तो गठरी का सम्मान नहीं हो रहा है ना, तो गठरी हल्की होगी नहीं। तो जितनी बड़ी गठरी बनी हुई है वो उतनी ही बड़ी गठरी सर पर रखी हुई है। ज्ञान योग की गठरी है, कम हो नहीं रही क्योंकि ज्ञान बिक ही नहीं रहा है। तो अब जैसे बहुत सारे ऐसे, आप मेरा इशारा वैसे भी समझ जाएंगे, बड़े बड़े कोचिंग इंस्टीट्यूट में भी ये गठरी भारी ही है। <laughs> तो तो खैर, इनके कहे कौन डहकावे, डहकावे पूछ लेंगे, ब्रजभाषा का शब्द है जिसका अर्थ है क्या? बहकावे में आना, धोखे में आना। अरे तुम्हारे कहने से कौन धोखे में आएगा, ऐसी कौन अजानी। यहाँ पर कोई अनजानी अज्ञानी थोड़ी रहती हैं। माना कि हम अहीर की लड़कियां बावली हैं, अशिक्षित हैं, प्रेम में पागल हैं, पर प्रेम में पागल है तो इसका मतलब ये थोड़ी है कि दूसरा कोई फायदा उठा जाएगा। तो तुम्हारा तो जो ये ज्ञान है ये तो मित्र ऐसे की ऐसे जाएगा। कई बार ऐसा होता है, फायदा उठाने की कोशिश करता है, तीसरी शक्ति आती है बीच में। तो ऐसी कौन अजानी, तो भाई ऐसी कौन अनजानी है। अपनो दूध छांड के पीवे खार कूप को पानी, इसको कहते हैं दृष्टांत अलंकार। ये पंक्ति आपको दे देंगे और पूछेंगे बताओ कौन सा अलंकार, ये है दृष्टांत अलंकार। और दृष्टांत किस बात का दिया गया है? बिंब प्रतिबिंब भाव से। अरे अपना दूध छोड़ करके कोई खारे कुएं का पानी पिएगा क्या? खारा पानी। दूध यहां श्री कृष्ण का सगुण प्रेम है, और जो खार कूप आया है कि कुएं का खारा पानी, यह है निर्गुण ब्रह्म ज्ञान और योग का प्रतीक। आप देखिए कितना सुंदर दृष्टांत अलंकार है। इस प्रकार से आपकी व्याख्या होनी चाहिए। उधो जाऊ सवार यहां ते बेगी गहरू जन लावो। हे उधो जाऊ सवार, सवेरे सवेरे सुबह सुबह चले जाना यहां ते, बेगी, बेगी माने जल्दी, सवेरे जल्दी चल जाना, गहरू माने देर, गहरू का मतलब होता है देर, तो देर मत करना। जनी नहीं, जनी का मतलब है नहीं, जन लावो, देर नहीं करना, सुबह सुबह सवेरे शीघ्र यहां से चले जाना। क्यों? क्योंकि तुम्हारी शकल नहीं देखना चाहती हम। तो कि मुंह मांग्यो पयो सूरज प्रभु साहुई आन दिखाओ। अरे उद्धव क्यों इतना परेशान हो रहा है मित्र, तुझको तो हम मुंह मांगा देंगे, जो इनाम तुम चाहोगे पही हम देंगे तुम्हें। आ, सूरदास कवि कह रहे हैं कि साहुई प्रभु साहुई आन दिखाओ, साहुई साहूकार, तुम्हारे साहूकार को तो लाके जरा दिखा दो। और ये साहूकार कौन है? जिसने तो माल गठरी भेजी है तुम्हारे पास में, जिसे तुम, तुम्हारा भी बड़ा व्यापारी, जिसको, जिसने तुमको व्यापार करने के लिए यहां भेजा है, तो यहां साहुई किसके लिए आ रहा है? श्री कृष्ण के लिए आ रहा है। ये क्वेश्चन है, बना सकते हैं। आने दिखावो, ला करके उनको दिखा दो, हमको तुम्हारे ज्ञान योग की गठरी नहीं चाहिए, हमको तो चाहिए तुम्हारा साहूकार। <laughs> तो उनका चेहरा दिखा दो, प्रभु श्री कृष्ण का चेहरा दिखा दो। पूरे की पूरे पद में आप देखेंगे तो निर्गुण ब्रह्म का खंडन है यहां पर। ज्ञान और योग पर भक्ति और प्रेम की जीत स्पष्ट तौर से देखने को मिल रही है। आप देखेंगे साहित्यिक ब्रजभाषा का प्रयोग है, और वैसे भी रामचंद्र शुक्ल ने स्पष्ट तौर से लिखा है कि ब्रजभाषा की पहली चलती साहित्यिक रचना सूरसागर ही है।
और बिंब देखिए आप, बिंब धर्मिता कितना सुंदर गुण बन रहा है। रीति की बात करें आप तो यहाँ आपको वैदर्भी रीति, क्योंकि यहाँ पर गुण कौन सा है, माधुरी गुण का प्रयोग है। संगीतात्मकता कितना सुंदर फ्लो से आपको यहाँ भाषा में एक प्रवाह देखने को मिल रहा है। मुहावरे का कितना सुंदर प्रयोग हुआ है कि धुर ही ते खोटो खायो है। और मित्रों सबसे बड़ी बात तो यह है कि पूरे की पूरे पद में अत्यंत तिरस्कृत वाच्य ध्वनि का प्रयोग हुआ है। अब मान लीजिए इसका अर्थ करके हम राजी हो रहे हैं, खुश हो रहे हैं। अब मान लो इसमें ध्वनि पूछ ली, क्योंकि सिद्धांत में ध्वनि है कि भाई बताइए कौन सी आ, किस ध्वनि का प्रयोग हुआ है। अत्यंत तिरस्कृत, क्योंकि पूरे के पूरे निर्गुण भ्रम का पूरे पद में तिरस्कार किया गया है। तो जब तक हमको ये पता नहीं है कि इसके काव्यशास्त्रीय पहलू क्या हैं, किस प्रकार के ध्वनि का प्रयोग हो रहा है, और फिर इसमें कहाँ कहाँ अलंकार किस प्रकार के आ रहे हैं, दृष्टांत अलंकार का कितना सुंदर यहाँ ये चित्रण हुआ है मित्रों। इस प्रकार से हम इन पदों की व्याख्या करेंगे। और इस प्रकार से चूंकि क्योंकि आप देखेंगे कि हमारे यहाँ एक कवि से दो क्वेश्चन से अधिक नहीं पूछेंगे। मान लीजिए सूरदास के पाठ लगे हुए हैं तो एक क्वेश्चन वो आपसे पद से पूछेगा और एक प्रश्न आपसे वो उसकी वैशिष्टता, या तो सूर सागर का कौन सी सूर सागर की विशेषता नहीं है, या भ्रमरगीत के संदर्भ में कौन सा एक कथन सही नहीं है, या कि सूरदास के संदर्भ में कौन सा कथन सही नहीं है, वो वैशिष्ट्यपरक सवाल बनाएगा एक आपसे और एक पूछ लेगा इन टेस्ट में से। तो ध्यान रखें, अत्यंत तिरस्कृत वाच्य ध्वनि है। और इतना सुंदर जो एक प्रकार से तार्किक भाव या देखने को मिल रहा है गोपियों का, ये सब बिंदु मित्रों बहुत विचारणीय है। इन पदों को इस प्रकार से डूब करके आपको अध्ययन करना है। आज की जो आपका जो हमारा सम्मुख था बातचीत करने का, वो सिर्फ यही बतलाना है कि पदों का हमको अध्ययन किस प्रकार से करना है। आज के लिए इतना ही, नमस्कार।